आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके फ़ोन में Bluetooth On Nahi Ho Raha Hai तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करें। तो यहाँ पर अगर आपके फ़ोन में Bluetooth चालू नहीं होता है तो इसे ठीक करने के लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए और जब आप सेटिंग्स में आएंगे उसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करिए। नीचे आकर आपको मिलेगा ऐप्स का ऑप्शन, ऐप्स पर आप क्लिक करिए। ऐप्स ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद ऊपर आएगा मैनेज ऐप्स का ऑप्शन या फिर आपके फ़ोन में आएगा ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन, इस पर आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद कुछ सेकंड्स का वेट करिए। उसके बाद ऐसा पेज आपके सामने आएगा। उसके बाद ऊपर राइट साइड में तीन डॉट पे क्लिक करिए। तीन डॉट पर क्लिक करके शो ऑल ऐप्स पर आप क्लिक करिए। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करिए और नीचे स्क्रॉल करके आपको मिलेगा Bluetooth. Bluetooth पर आप क्लिक करिए और क्लिक करके नीचे मिलेगा फोर्स स्टॉप, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद ओके करिए और ऊपर स्टोरेज का ऑप्शन आएगा, स्टोरेज पे क्लिक करिए और नीचे उसके बाद आएगा क्लियर डेटा, इस पे क्लिक करिए। क्लियर ऑल डेटा पे क्लिक करिए। उसके बाद ओके करिए। उसके बाद बैक आइए, फिर से बैक आइए और यहाँ पर जब आप सेटिंग्स में आएंगे तो ऊपर आपको मिलेगा एक सर्च सेटिंग्स का ऑप्शन, इस पर आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद टाइप करिए नीचे रीसेट और रीसेट टाइप करने के बाद आपके फ़ोन में आएगा रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स का ऑप्शन, तो रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स पे क्लिक करिए या फिर आपके फ़ोन में आएगा reset WiFi mobile network and Bluetooth, इस पर आप क्लिक करिए और क्लिक करके नीचे रीसेट सेटिंग्स पे क्लिक करिए। उसके बाद फ़ोन का लॉक डालिए और उसके बाद नीचे ओके पे क्लिक करिए। ये करने से कोई आपका डेटा या फिर कोई फ़ोटो वीडियो डिलीट नहीं होगा। बस आपके वाईफाई, मोबाइल डेटा और Bluetooth की सेटिंग्स रीसेट आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर ओके पे क्लिक करके इस प्रोसेस को कर लीजिए। हमने पहले से कर लिया है तो बैक आएंगे और उसके बाद अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करिए, यानी बंद करके चालू करिए। उसके बाद फिर से चेक करिए, अब आपके फ़ोन में Bluetooth ओपन हो जाएगा। तो इस तरीके से इस प्रॉब्लम को ठीक करें। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।